वाटर अब्सॉर्प्शन टेस्ट है सबसे पहले आप क्या करेंगे इसके अंदर सेंपल जो है वह 15 एम की स्ट्प है सेंपल को ऐसे क्लैम्प किया है सबसे पहले इसमें पीछे की तरफ इसमें एक लॉक है गुमाली जो मेशिन को गुमाली है वेजी कि यह देखें यहां पर एक गुरूव है जो आप इसे दबाएंगे तो यहां इसे बिठा लेंगे बैठने के बाद प्रॉपर ली वाटर जो है वो 10 mm तक आना चीए स्केल्स लगे है इन स्केल्स पे 10 mm तक वाटर का लेवल होना चीए बापीस निकाल दीजे इसको एक बाद नीचे की जो SS की ट्रेय है इसको हमने फ्री रखा है कि इसके अंदर आप चाहें तो आप इसको एड़ कर सकते हैं वाटर को निकालके और यह फ्री है और यहां से आपने टिशू से साफ कर लिया एक बार आपने चेक करने के बाद इस्टिक कटी है 15-15 mm की विट से उपर से आपने चिम्टी है उसे हटा लिया और नीचे तक जहां तक स्केल है वहां तक आपने इसको लगाया उपर से मोड़ा और यह चिम्टी से क्लैम कर लिया कि यह अल्मूस्ट 10 मिनिट का टेस्ट है कि 10 mm जो वाटर है वो कित्ती देर में चड़ जाएगा यह देखें बिलकुल ब्रापर हो गए है और आप इनको पीछे से दबा के लॉक किया अब यह पानी के टच में आगए अब इस टेस्ट के इस पैडल में आप एक क्लॉक चला लिजे वो क्लॉक अल्मूस्ट 10 मिनिट तक चलने के बाद उस क्लॉक को रोकिए जब 10 मिनिट पूरे हो गए तो आपने यह आपर पार्ट को रिलीस किया और यहां से आपने मेजर कर लिया इसकेल के सामने जैसे इस तरह आपको दिख रहा है इस इस 39 mm का राइजमेंट है और दूसरी तरह अगर हम इसे मेजर करें तो इस इस अरावं 37 आप इस केल से मेजर कर सकते हैं कि 10 मिनिट के इंदर 10 mm पानी में डुबोने के बाद कितना कैपलेरी राइस हुआ है है अजय कि अ कर दो कि बाद कर दो कर दो कर दो है